तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है Fantasy Point Cricket में। और दोस्तों KCC T20 cover के साथ यहाँ पर STA vs यहाँ पर ALH के बीच जो मैच हो है, तो इस वीडियो को आप ध्यान देखना। बात करें कौन से प्लेयर को आपको टीम में लेना है, कौन से प्लेयर को ड्रॉप करना है और कौन रहेगा दोस्तों आज की इस मैच का बेस्ट कैप्टन, वीडियो को बिल्कुल मिस मत करना। आइए बात करें डिटेल्स की। अब देखो डिटेल्स की बात करो दोस्तों, यहाँ पर सिंपली बात करें दो टीम्स के रिसेंट फॉर्म की, तो STA की जो टीम है लास्ट के पांचों में से पांचों मैच अपना भाई लॉस करके आ रही है, सिंगल मैच भी इनका विन हुआ। और ALH की बात करें तो तो पांच में दोस्तों यहां पर कही जाए तो दो मैच विन किया, प्लस यहां पर कही जाए तो तीन मैच इनके लॉस के ओवरऑल ये इनका रिसेंट फॉर्म में चेकआउट करना। अब देखो रिसेंट फॉर्म इसलिए चेकआउट करते हैं ताकि दोस्तों दो टीम्स को आप समझ पाओ, जान पाओ। और यहां पर ध्यान रखिएगा, ऐसा मत सोचना कि एक टीम बहुत स्ट्रॉन्ग है, एक टीम बहुत कमजोर है, दोनों अच्छी टीम्स है और अच्छा खासा गेम आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, आगे बढ़ते वेन्यू की बात करें, सुलेबिया की ग्राउंड पर मैच होगा। और इस पिच के बारे में एक चीज आप क्लियर रखना भाई कि एक बैलेंस ट्रैक विकेट आपको देखने मिलेगा, जहां पे कही जाए तो बैटर्स के लिए भी कुछ है और बॉलर्स के लिए भी कुछ है। लाइक ऐसा मान के चल सकते हो पचास परसेंट सपोर्ट मिलेगा बैटर्स को और पचास परसेंट सपोर्ट मिलेगा बॉलर्स को। इस हिसाब से टीम क्रिएट कर, करना है ताकि एक सटीक और काफी अच्छी टीम बना सको। लास्ट के पांच टी ट्वेंटी गेम में सड़सठ विकेट गिरे, जिसमें उनचालीस विकेट पेसर्स और आठ विकेट स्पिनर्स के हाथ में लगे। ठीक है, अब देखिए यहां पर अमूमन पेसर्स का हमेशा से बोल बाला रहा है दोस्तों, मोस्ट ऑफ विकेट पेसर्स के हाथ में जाते, स्पिनर्स को कुछ विकेट मिलते। पिछले कुछ गेम्स में स्पिनर्स भी बैक कर रहे हैं, ये चीज आप ध्यान रखिएगा। एवरेजिंग स्कोर की बात करें तो एक सौ साठ से लेकर एक सौ नब्बे के बीच में स्कोर आपको बनते हुए दिख सकता है इस वाले मैच में, ये चीज आप करंटली एक्सपेक्टेड रखिएगा। आगे बढ़ते अब देखो हेड टू हेड की बात करें, दो टीम्स के बीच में तीन मैच हुआ, जिसमें STA की टीम ने तीनों मैच को विन किया। अगर आपको लग रहा होगा कि भाई ALH की टीम बहुत स्ट्रांग है, STA को हरा देगी, तो ये बहुत गलत फहमी में हो भाई, आप यहां पर प्रूफ देख लो। ठीक है, तो वही मैं बोल रहा हूं कि एक टक्कर वाला गेम देखने मिलेगा और जो पल रहा है वो STA का ही भारी रहेगा। आगे बढ़ते टीम की बात करते, अब देखो टीम की बात करें सिंपली आज के दोस्तों विकेट कीपर सेक्शन में, तो भाई देखो अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया तो लाइक वाला बटन जल्दी से प्रेस कर लो, काफी मोटिवेशन मिलता है। तो यार बिल्कुल ही कंजूसी मत करना, फ्री का लाइक है, जितने मेरे भाई बंधु देख रहे हो भाई दबा दो और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लो ताकि नेक्स्ट मैच की वीडियो आप मिस नहीं कर पाओ। अब देखो ऑप्शंस की बात करें तो यहां पर अपने तीन ऑप्शन है। अब इनमें से सबसे इंपॉर्टेंट ऑप्शन की बात करें तो यू वहीद को पिक करना तीन नंबर के प्लेयर है। बाकी दोस्तों यहां पर वरथप्पन को पिक करना जो आपको चार पांच नंबर तक आ जाएंगे और कंसिस्टेंट है। ये दोनों ऐसे प्लेयर है, खास करके वरथप्पन, कि भले इसके स्ट्राइक रेट मतलब ऑलमोस्ट एक सौ बीस एक सौ तीस हो जाएगा, लेकिन दोस्तों जो रन है उसके जरूर आते हैं क्योंकि थोड़ा सा मतलब संभल के खेलता। ठीक है, तो ये दोनों को बैक करूंगा, दोनों इंपॉर्टेंट है। बाकी सैयद की बात करें तो ऑलमोस्ट पचासी परसेंट सिलेक्शन है। पिछला मैच ये चला है, उसके अकॉर्डिंग ये बंदा मतलब लोग इसको पिक करें। ठीक है, अब आता है टॉप ऑर्डर का प्लेयर है दोस्तों। अब मेरे अकॉर्डिंग तो उतना ज्यादा चलेगा नहीं इस मैच में, अगर आपको रखना है तो श्योर आप रख सकते हो, बट मेरे अकॉर्डिंग उतना इंपॉर्टेंट नहीं तो मैंने ड्रॉप कर रखा है। ठीक है, ये दोनों प्लेयर्स को पिक करना। बात करते हैं दोस्तों बैटमैन सेक्शन से। अब देखो बैटमैन सेक्शन दोस्तों यहाँ पर दादाकर को पिक करना, शिवा कुमार गुप्ता को पिक करना। दादाकर ओपन करेगा और पार्ट टाइम कभी कदार एक आध ओवर की बॉलिंग भी कर सकता है, ये चीज भी आप उनसे एक्सपेक्ट कर सकते हो। हालांकि शिवा कुमार गुप्ता की बात करें तो थोड़े नीचे बैटिंग करते हैं, लेकिन पिछला मैच में देख रहा हूं कि ये दो ओवर की इन्होंने बॉलिंग भी की और बैटिंग से फ्लॉप गए काफी गेम्स के बाद, ऑलमोस्ट दो गेम्स में लगातार अच्छा किया था बंदा, इंपॉर्टेंट है। आप ग्रैंड लीग में कैप्टन, स्मॉल लीग में वाइस कैप्टन लेके जा सकते हो। तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज बता दूं कि ये दो प्लेयर्स रहेंगे जिनको आपको टीम में ऐड करना, दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा हसन अरीफ की बात करें तो मात्र 35% सिलेक्शन के साथ में आता, पार्ट टाइम एक से दो ओवर की बॉलिंग प्लस ओपन करके देगा, तो ऐसे प्लेयर को जनता छोड़ देती है भाई, ये ट्रम्प कार्ड है, ठीक है। ग्रैंड लीग में ट्राई करना स्पेशल हो सकता है, स्मॉल लीग में जगह बने तो आप जरूर ट्राई कीजिएगा, अच्छा करके दे सकता है। इसके अलावा अगर बात करें तो भाई ऑप्शंस की बात करें तो एन कुलकर्णी दिखेंगे, रामास्वामी दिखेंगे, हालांकि उतने ज्यादा ऑप्शन तो ये इंपॉर्टेंट नहीं है, बट चाहो तो ग्रैंड लीग की टीम ऐसे ले सकते हो। भाई देखो ऐसा हो रहा है पिछले कुछ गेम्स में कि किसी को भी बॉलिंग मिल रहा है, ठीक है। तो सूर्य कुमार रामास्वामी को पिछला मैच बॉलिंग मिला, इन्होंने लगता है तीन ओवर बॉलिंग की और दो सफलता इसके हाथ में लगे, बाकी पिछले दो गेम्स में इसने कुछ नहीं किया था, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो मे भी हो सके तो ग्रैंड लीग में ट्रम्प कार्ड हो सकता है, मात्र तीन परसेंट सिलेक्शन है, ग्रैंड लीग की टीम में ट्राई करो भाई, इंपॉर्टेंट हो सकता है, कुलकर्णी कुछ है नहीं। अभी के लिए सिर्फ ये दो प्लेयर रखूंगा और दो प्लेयर ऐसे जो ट्रम्प कार्ड हो सकते हैं, हसन अरीफ और यहां पर सुरेश कुमार, ठीक है। अब देखो बात करें दोस्तों अंडर सेक्शन से तो नवीद फखर को पिक करना, नाफर को पिक करना, झंडू को पिक करना, ये तीन प्लेयर्स मैं टीम में रखूंगा। बाकी इसके अलावा अगर बात की जाए तो यहां दोस्तों डी कुमार सिलेश को ट्राई कर सकते हो, मात्र चार परसेंट सिलेक्शन के साथ में आएगा। कंफर्म आपको दोस्तों कही जाए तो दो से तीन ओवर की बॉलिंग करते हुए देखिएगा इस मैच में, ये चीज क्लियर रखिएगा दोस्तों। कंफर्मली करता है, हर मैच में देखता हूं बॉलिंग करता है भाई। आप इसके रिकॉर्ड देख लो भाई, तीनों गेम्स में इसने बॉलिंग की तो इंपॉर्टेंट रहेगा, ट्रम्प कार्ड है भाई, मात्र चार परसेंट सिलेक्शन है। अब इसके अलावा अगर बात करें ऑप्शन की तो जहरुद्दीन हो गए, हसीब नईम हो गए, अगर खेलेंगे तो जरूर टीम में रखिएगा क्योंकि ये ऐसे प्लेयर्स है जो आपको बैट से भी पॉइंट देंगे, बॉल से भी पॉइंट देंगे और captain vice captain choice players है भाई, तो रखना तो बनता है अगर खेलेंगे तो, ठीक है। तो अभी के लिए सिर्फ ये चार प्लेयर्स को पिक करो। बात करें यहां पर बॉलिंग से तो दोस्तों यहां पर फकर को पिक कर सकते हो। फिलहाल दोस्तों यहां पर कही जाए तो मैं सिंपली जो है आप रवि कुमार को रखूंगा। हालांकि रवि कुमार को पिछला मैच सिर्फ एक ओवर की बॉलिंग मिली, जो टीम का मेन बॉलर है जो दो गेम में लगातार भाई तीन तीन विकेट दो दो विकेट चटका के आ रहा है, उसको सिर्फ एक ओवर की बॉलिंग मिली। तो यही चीजें देख के थोड़ा सा अजीब लगता है भाई कि मतलब सोचो प्लेयर यहां पर अच्छा कर रहा फिर भी उसको बॉलिंग ना मिल रहा हो तो अजीब लेवल तो लगेगा ही, ठीक है। तो यहां पर खावियर को रखा है। बाकी इसके अलावा ध्यान रखिएगा कि एन अहमद को ट्राई कर सकते हो, नवीद फखर को ट्राई कर सकते हो, ठीक है। नवाफ अहमद की बात करें, शुरुआत के तीन गेम में बॉलिंग मिला, चौथा गेम में इनको बॉलिंग नहीं मिला, ठीक है, ध्यान रखिएगा। तो अभी के लिए भाई यहां पर एन अहमद को ही टीम में रख रहा हूं क्योंकि भाई इंपॉर्टेंट रहेंगे, बॉलिंग करेंगे, कंफर्मली चांसेस है। बाकी फखर को लेना होगा तो सिंपली दोस्तों यहां पर रवि को ड्रॉप करना, उनको टीम में लेना, क्योंकि दोनों ही दोस्तों ये फखर स्टार्टिंग बॉल करता है और प्लस में दोस्तों यहां पर कही जाए तो झंडू नाफर भी स्टार्टिंग बॉल, सारे स्टार्टिंग बॉलर्स में टीम में नहीं रखना चाहता, ठीक है, इसलिए ड्रॉप किया है। अब देखो कॉम्बिनेशन की बात करें तो सिक्स फाइव का रखा है, थोड़ा सा जहरूद्दीन पे भी ध्यान रखिएगा, ऑलमोस्ट तीन परसेंट सिलेक्शन ट्रम्प कार्ड हो सकते हैं। कॉम्बिनेशन सिक्स फाइव का है, दो टीम्स को हमने इक्वली बैक किया। कैप्टन की बात करें, नाफर है वाइस की बात करें तो शिवा कुमार गुप्ता को दे रखा है जो चार पांच नंबर के प्लेयर है, प्लस बॉलिंग भी करते दिखेंगे।
टीम की बात करते हैं। अब देखो टीम की बात करें, जनता की नजरों में सबसे इंपॉर्टेंट चीज भाई कि यहाँ पर जनता इनको कैप्टन इनको वाइस देके जाएगी, तो आप इनके साथ में जा सकते हो। अब हमारे अकॉर्डिंग बात करें ग्रैंड लीग के टॉप ऑप्शन की, जिनको आज की इस मैच में कुछ ना कुछ बना के जा सकते हो, तो पहले तो ये तीन ऑप्शन रहेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर नाफर और झंडू को ट्राई कर सकते हो, ठीक है। तो टोटल ये पांच प्लेयर मैं आपको सजेस्ट करूंगा जो इस गेम में काफी इंप्रेसिव, काफी तगड़े ऑप्शन साबित हो सकते हैं आपके लिए, जिनको आप चाहो तो ग्रैंड लीग टीम इसमें कैप्टन और वाइस कैप्टन के तौर पर यूज कर सकते हो, बहुत ही तगड़े साबित होंगे। रीजन है कि ये आपको बैट से भी पॉइंट देंगे और बॉल से भी पॉइंट देंगे, तो उसके अकॉर्डिंग मैंने सजेस्ट किया भाई ट्राई जरूर कीजिएगा। वही अगर बात करें भाई स्मॉल लीग की, तो देखो स्मॉल लीग में आपको पता ही हमेशा लिमिटेड रिस्क के साथ में चलते हैं, बड़ा रिस्क हम नहीं लेते भाई। तो स्मॉल लीग का देखो भाई क्या करना कि नाफर को ट्राई करना, शिवा कुमार को पिक करना, नवीद फखर को ट्राई करना, बस ये तीन प्लेयर मैं आपको सजेस्ट करूंगा जो सबसे बेस्ट रहेंगे, जिनको इस गेम में कुछ ना कुछ आप बना के जा सकते हो। बाकी देखो सबके बारे में आपको डिटेल दिया है, तो जो भी प्लेयर आपको अच्छा लगे आप यूज करना। I hope आपको वीडियो अच्छा लगा, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं टेलीग्राम चैनल पे Final Team के साथ में।